हेलो, वेलकम तो माई चैनल, इस वीडियो में मैं मातमा गांधी से रिलेटेट सारे फैक्ट्स बताने वाला हूँ, जो की आपके भेरियस कम्पुटिशन एक्जाम लाइक SSC, ग्रूब डी, NTPC and other state level exam में important है, आप अगर previous year paper को follow कर रहे होंगे, तो उसमें आप जरूर देखत होंगे कि एक number का question मातमा गांधी से related मिलता ही मिलता है, मैंने इस वीडियो में ज्यादा extra fact एड नहीं किये हैं, सिर्फ और सिर्फ जो previous year में exam में question आया हुआ है, उसका मैंने संग्रा किया है, और उससे related जो fact है, वो मैंने include किये हैं, तो आसा करूँगा, इस वीडियो के दे की हो जाएगी, ये मेरी guarantee है, आप check कर लेंगे कोई भी set मार के, चलिए शुरू करते हैं, इनका पूरा नाम मोहंदास करमचन गांधी था, मोहंदास इनका वास्त्विक नाम है, एक बार ये question पूछा गया है, कि मातमा गांधी का वास्त्विक नाम क्या था, तो मोहंदास, और करमचन गांधी इनके पिता का नाम था, जैसे नरेंदर दामोदर्दास मोदी, मोदी जी के पिता का नाम दामोदर्दास मोदी था, तो इस प्रकार से ही इनके नाम में पिता का नाम जोड के ही ये लिखते थे, इसलिए मोहंदास करमचन गांधी इनका पूरा नाम था, इनकी माता का नाम पुतलीबाई था और इनकी साधी कस्तुर्वा गांधी से हुई कस्तुर्वा गांधी जब 11 साल की थी तभी इनकी साधी 13 साल के महत्मा गांधी से कर दी गई थी अभी एक fact में बता देता हूं कि कस्तुर्वा गांधी जो हैं उनके नाम पे भारत में कस्तुर्वा बाली का विद्या ले चलता है खेर आप ये याद रखेंगे कभी ये पूछ भी दिया जा सकता है तो आप confused नहीं होंगे इनका जन्म 2 October 1869 में हुआ था तो महत्मा गांधी का जन्म आप एकदम BBI मार के याद रखेंगे कि 2 October 1869 अभी बहुत जन्म ये confused हो जाते हैं मैंने देखा है मेरे 2-3 दोस्त खुद confused हो जाते थे तो 1869 और 1889 में काफी लोगों को confusion होता है और एक नमबर गमा के आ जाते हैं तो 1889 में जवाहर लाल नहरू का जन्म हुआ था जबकि 1869 में महत्मा गांधी को आप ये confused नहीं होंगे किस परकार से मैं एक trick बता देता हूँ कि महत्मा गांधी राष्ट पिता थे आप जानते हैं और जवाहर लाल नहरू परधान मंत्री तो राष्ट का जो पिता होगा वो परधान मंत्री से भी बड़ा होगा क्योंकि पूरे वो देश का पिता है सारे देश का पिता यानि सबसे बड़ा तो एज में जो बड़ा होगा इन दोनों में वो महात्मा गांदी होंगे तो आप कन्फ्यूज नहीं होंगे 1869 बड़ा है 1889 से तो यह महात्मा गांदी और 1889 छोटा है तो वो जवारलान नहर मैंने एक ट्रिक ऐसे बना दी कि आप कन्फ्यूज नहों आप एक्जाम होल में जाएंगे तो मेरी ये बात आपकी दिमाग में स्ट्राइक करेगी आप असानी से बना पाएंगे तो 14 नमबर 1889 यह जवारलान नहरू का बर्थ है आप याद रखेंगे बर्थ से रिलेटिड मुझे एक फैक्ट याद आ गई है तो मैं आपको बता देता हूँ 14 अप्रेल 1881 आप लिख लेंगे 14 अप्रेल 1881 नोट करते चलें यह भीमराम अमबेतकर जी का जन्म दिन है यह कॉस्षन अभी हाल में ही एक्जाम जो हुए है डी अप्सी सी आईल की उसमें पूछी गई है और 11 अप्रेल 1827 इसमें यह जो है जोतिवा फुले जी का जन्म दिन है यह कॉस्षन जो है इस तरह से नहीं पूछा गया था पूछा गया था यह डी अप्सी सी आईल के एक्जाम में पूछा गया है 29 तारीक के सिफ्ट में कि जोतिवा फुले का जन्म कब हुआ था तो इसका अंसर 18 27 अप्सन में था तो यही सही अंसर होगा तो आपको मैंने पूरा बता दिया कि 11 अप्रेल 18 27 को जन्म हुआ और एक फेक्ट आप यह याद रखेंगे 2 अक्टूबर से मुझे याद आगी 2 अक्टूबर 1904 को एक बहुत ही important आदमी का जन्म हुआ था जिससे related question पूछे गए हैं कि 2 अक्टूबर 1904 को लाल बहादूर सास्तिरी जी का जन्म हुआ था तो आप यह भी याद रखेंगे इन्होंने 1965 के युद्ध जब भारत पाकिस्तान का युद्ध हुआ था तो उस समय ये पीम थे और भारत युद्ध जीता था पाकिस्तानी को बुरी तरह से हरा के तो यह भी फैक्ट आप याद रखेंगे तो आगे बढ़ते हैं तो इनका जन्म दो अक्टूबर 1969 को पुरवंदर गुजरात में हुआ इसे गांधी जेनतिक रूप में मनाते हैं इनकी मिर्तियू जो है 30 जन्वरी 1948 को न्यू देल्धी में हुआ बिर्ला भावन में अभी मैंने ये फैक्ट एड कर दी है क्योंकि ये जो है पहले कहा जाता है कि वो राम राम करते हुए मरे और जहां तक आप भी जानते होंगे कि महात्मा गांधी राम राम कहीं भजन करते थे और इनकी मिर्तियू भी जो है ऐसे व्यक्ति के द्वारा हुई जिसके लास्ट में नाम के साथ राम जुड़ा हुआ था तो आप ये याद रखेंगे नाथुराम गोटसे ने अपनी बेरेटा प्रिस्टल से तीन गोलियां मात्मा गांधी के सीने में मारी थी ये आप याद रखेंगे ये कोशन BPSC में पुछा हुआ है कि नाथुराम गोटसे ने कितनी गोलियां चलाई थी तो तीन गोलियां चलाई थी आप ये याद रखेंगे सहित दिवस के रूप में इस दिन को मनाया जाता है 30 जनुवरी को आप ये फैक्ट याद रखेंगे ये कोशन बहुत सारे एकजाम में SSC का तो ये फैबरेट कोशन है तो आप ये याद रखेंगे अप नोट करके लिख लें कि महात्मा गांधी को महात्मा का अउपाधी गुरुवर रविन्नाठ टाइगोर ने दिया था रविन्नाठ टाइगोर से नोबल पुरुषकार मिला उन्हें साहित में नोबल मिला था ये भी याद रखेंगे आप और रविन्नाठ टाइगोर जी को गुरुदेव की उपाधी महात्मा गांधी ने दिया अगला है इनको राष्टपिता के नाम से सरप्रथम किसने संबोधित किया तो राष्टपिता के नाम से सुभास चनबोस ने संबोधित किया इसके बारे मैं एक चीज बता देता हूँ कि 1944 में जब आजाध हिंद फोज के लिए भारत में रेडियो से वो एनाउंस कर रहे थे इसमें भरती के लिए तो उन्होंने मात्मा गांदी को त्राष्टपिता काके संबोधित किया था इस समें वो रंगून में थी जो कि वर्मा में है अभी फिलाल उसे मियनमार के नाम से जाना जाता है मियनमार से मुझे याद आया आप ये भी याद रखेंगे कि मियनमार की राजधानी अभी नेप्यूडो है तो ऐसा आप याद रखेंगे अब आपको मैं तेजी से ये फैक्ट बताता चलता हूँ आप नोट करते चलेंगे 1893 में जो है दच्छिन प्रिका वकालत के हेतू वो गए थे अब इससे रेलेटेट एक फैक्ट और याद रखेंगे कि वो जब पिट्टोरिया की और ट्रेन से जा रहे थे तो उसमें उन्होंने फर्ष्ट क्लास का पास लेके रखा था तो जो टीटी है उन्होंने उसे ट्रेन में फर्ष्ट क्लास में चड़ने से रोग दिया था और ट्रेन से उतार दिया था जिसके कारण से उन्होंने रंगभेद के खिलाप अधचिनप्रिका में पहला सफल सत्यागरा किया था तो अगर आपसे ये क्वेशन पूछ दिया जाए एक बार ये क्वेशन पूछा हुआ है CGL का क्वेशन है तो इसमें पूछा गया था कि मात्मा गांधी ने अपना सबसे पहला सत्यागरा कहां किया था तो बहुत सारे लोग कनफ्यूज होकर के 1917 वाली चंपारन सत्यागरा मा और उनका गलत हो गया यह सबसे पहला साउथ अफ्रीका में जो है मात्मा गांधी का पर्थम सत्यागरा हुआ था अगर भारत में सबसे पहला सफल पूछा जाएगा तो वह 1917 का ये सत्यागरा था चंपारन ठीक है तो आगे बढ़ते 1915 में ये वापस लोटके आए ये कॉस पूछा गया है जितना भी मैं फैक्ट बता रहा हूँ सब पूछा हुआ फैक्ट है 1917 में भारत में सबसे पहला सफल सत्यागरा किया ये मैंने आपको बता दिया है ये इससे रिल्टेट कुछ फैक्ट में बता देता हूं कि इसे घुमा के भी आप से पूछा जा सकता है कि नील की जबरन खेती के बिरोध में ये हुआ था, एक बट दस्मा भाग पे उन्हें नील की खेती करनी ही पड़ती थी, तो इससे उनके उपज बहुत घड़ जाते थे किसान की, किसान की इस दैनिया स्थिती को देखते हुए, राजकुमार सुक्ल ने मातमा गांधी को इस अ आप हमेशा याद रखेंगे, उन्होंने सोचा कि मातमा गांधी अगर इस अंदोलन से जूड जाएंगे, तो यह अवस्न ही सफल हो जाएगा, फिर, आगे 1918 का अगर खेड़ा अंदोलन को देखें, तो इसमें भी मातमा गांधी ने सपोर्ट किया था, सरदार बल्लब पटेल से मुझे एक फैक्ट याद है, आप नोट कर लेंगे, कि सरदार की उपाधी सरदार बल्लब भाई पटेल को 1928 नोट करेंगे, 1928 की बार्दोली सत्यागरा में महिलाओं ने, गुजरात की महिलाओं ने इनको दिया था, तो सरदार की उपाधी बार्दोली सत्यागर 1918 में मिला था इनको ये आप याद रखेंगे तो आगे बढ़ते हैं 1918 में ही आहमदाबाद में एक मजदूर मील का भी अंदोलन था जिसमें महात्मा गांधी ने पूरी तरह से प्रोटेस्ट किया था मील मालिकों के खिलाप और मील मालिकों ने मजदूरों के खिलाप जो सोश कर रहे थे उसमें कुछ सुधार किये और उनकी मजदूरी और भत्ता भी बढ़ा दिये थे आगे बढ़ते हैं 1920 में ऑसायोग अंदोलन तो ऑसायोग अंदोलन जो है बहुत ही अच्छी तरह से सफल हो रहा था लेकिन एक चौरा-चौरी कांड जो की यूपी में चार फरव परी 1922 को हुआ इस चौरा-चौरी कांड में क्या हुआ था कि कुछ अस्थानियों लोगों ने थाने को घेल लिया था और थाने में आग लगा दी इसमें बहुत सारे पुलिस वाले मारे गए जिसके कारण से मात्मा गांधी स्तब्द रह गए और तुरंथी असयोग अंद को जेल में डाल दिया गया आगे बढ़ते हैं 1920 से एक और फैक्ट में बता देता हूं इस समय में ही खिलापत अंदोलन भी भारत में जोर सोर से चल रहा था खिलापत अंदोलन क्या था कि आपको पता होगा कि 1914 से 1918 में पर्थम विस्युद्ध हुआ था आप नोट कर लेंग और एक तरफ धूरी राष्ट की सेना थी धूरी राष्ट में जो है कुछ परमुख नाम में बता है एक बड़ा नाम ओटोमेन इंपायर का था ओटोमान इंपायर जो है अभी के समय तुर्की जो देश है तर्की का नाम सुनते होंगे जो भारत के खिलाप काफी बयान रहता है तो उसकी एक बिसाल इंपायर थी जो कि मित राष्ट के खिलाप युद्ध में उतरी थी और पर्थम विश्युद्ध में वो हार गए जिसके कारण से उस पे एक संधी डाल दिया गया और वहां पे तर्की में जो एक खलीफा होता था उसके पद को समाप्त कर दिय गया था जिसके विरोध में जो है मुस्लीम जो उल्लाव उलेमा होते हैं वो लोग आ गए और काफी विरोध किया और खलीफा की पदवी को वापस बहाल करने की मांगी थी इसमें भारत में परमुक नाम याद रखेंगे कि अली बंधों के द्वारा किया गया था अब इसम सबसे इंपोर्टेंट फैक्ट आप यह याद रखिए कि 1930 में जो स्वविनए अवग्या अंदोलन हुआ था जिसे नमक अंदोलन के नाम से भी जाना जाता है और डांडे मार्च भी कहते हैं यह जो है 12 मार्च 1930 से लेकर के 6 अपरेल 1930 तक चला था यह कोशन जो है बहुत बार कुछा गया है आप प्रिवियस यह पेपर अगर फॉलो करते होगा जरूर देखा होगा तो आप इसे एकदम तर अच्छी तरसे याद कर लेंगे कि 12 मार्च से 6 अपरेल तक 1930 में डांडी इसमें 78 सहियोगियों के साथ मातमा गणदी डांडी मार्च के लिए निकले थे और बाकी कार्वा जुरता गया नमक सत्यागरा यानिकी डांडी मार्च नमक सत्यागरा डांडी मार्च के बाद जो है अंगरेज की इस्तिती भारत में बहुत कमजोर हो चुकी थी और महात्मा गांधी एक राष्टियच हभी बन चुके थे तो अंतिम रूप से अंगरेजों को खदेडने के लिए एक राष्ट ब्यापी अंदोलन किया गया जिसे हम भारत छुड़ों अंदोलन के नाम से जानते हैं इसे ही क्विट इंडिया मोमेंट भी कहा जाता है यह 1942 में शुरू हुई थी इसने अंगरेजों के पैर पूरी तरह से भारत से उखार दिये और भारत में स्वराज आने का परकिरिया यहीं से शुरू हो चुकी थी आगे हम बढ़ते हैं तो महत्मा गांधी की प्रमुख कुछ पुस्तक का मैं वर्नल कर देता हूँ ऐसे तो महत्मा गांधी ने 16 पुस्तक लिखी है लेकिन उसमें से 3 ही अभी तक के मैंने प्रिवियस येर पेपर में BPSC तक में मैंने यह कोशन देखा है तो आप इसे ही प रथा थी अटोबाइगराफी थी दूसरी हिंद स्वराज हिंद स्वराज से रिलेटेट एंटी पीसी में एक सवाल पूछा गया था जिसे मैंने याड कर दिया हिंद स्वराज पुस्तक मात्मा गांधी ने कब लिखी है तो यह उनी सुननाओ आप यह याद रख लेंगे यह बहुत बार पूछा गया है यह बहुत इंपोर्टेंट पुस्तक है इसलिए इसे इगनोर नहीं करेंगे आप और एक है स्वास्त की कुंजी तो आप अच्छी तरसे इसे नोट कर लिए अब एक मैं फैक्ट ऐसे बता देता हूं आप इसे नोट करेंगे कि विंस्टन च हैक्ट लेके आऊंगा जिससे आप असानी से एक एक नंबर करके बुंद बुंद से अपने गड़े को भर पाएंगे धन्यवाद